है टाइप थ्री। टाइप थ्री ये रहेगा इंपॉर्टेंट, ये रहेगा इंपॉर्टेंट कि अगर direction and distance में क्वेश्चन पूछना चाहा, क्वेश्चन बनाने वाले ने क्वेश्चन बनाया तो ऐसा क्वेश्चन बनाएगा कि एक ही क्वेश्चन में सारी चीजें आ जाएं, दिशाओं का भी ज्ञान हो, पाइथागोरस लगाना भी हो जाए उसमें, एवरीथिंग। तो ये पाइथागोरस जिसमें अप्लाई होते हैं वो ज्यादा इंपॉर्टेंट। और मैंने अभी आपको बताया था पाइथागोरस राइट एंगल ट्रायंगल। तो जब कभी भी हम ऐसे डायग्राम बना रहे होंगे इस तरीके से मान लीजिए, तो ये हमें दूरी पूछा जाएगा, ये दूरी, और ये दूरी निकालने के लिए अब राइट एंगल ट्रायंगल बनाना होगा और राइट एंगल ट्रायंगल बनाने के बाद ये डिस्टेंस हमें पता करना होगा, ठीक, पाइथागोरस अप्लाई करके। तो ध्यान रखिएगा, कभी भी दो पॉइंट को ऐसे मिलाते हैं, कभी भी जैसे ये दो पॉइंट को हमने मिलाया तो ये हमेशा हाइपोटेनस होगा, कर्ण होगा। अब परपेंडिकुलर बेस चाहे इधर बना लीजिए चाहे इधर, कैसे बनाएंगे तो यहीं से लाइनों को ऐसे आगे पीछे करना कि एक दूसरे को कट करे। जैसे ये, ये एक लाइन मैंने इधर, एक लाइन मैंने इधर किया, जहां कट किया 90 डिग्री। सेम ये अप्रोच इस पार भी कर सकते हैं कि एक लाइन स्ट्रेट ऐसा, एक लाइन स्ट्रेट ऐसा, जहां कट किया 90 डिग्री। बट ऐसे आगे पीछे कीजिएगा कि आपको परपेंडिकुलर और बेस पता हो, आसानी से पता हो, ठीक है। आइए कुछ क्वेश्चन के माध्यम से समझेंगे भी हम। जैसे ये एक क्वेश्चन बेसिक सा, फिर से यहां पर आया रोटेशन 90 डिग्री क्लॉकवाइज। तो जरा बताइए ये 90 डिग्री क्लॉकवाइज अगर लिखा है तो इसको हम क्या पढ़ेंगे, right turn. A person travel 6 metre toward south then turn 90 degree clockwise. तो ये जो 90 डिग्री क्लॉकवाइज है इसको हम पढ़ेंगे right turn. Then travel 5 metre and turn left and travel 6 metre and stop. Find distance and direction from starting point. तो क्वेश्चन को अच्छे तरीके से हमने रीड कर लिया। अब देखिए इसका डायग्राम। स्टार्टिंग पॉइंट, ये रहा हमारा स्टार्टिंग पॉइंट। तो यहां से हमें बोला जा रहा है साउथ में ट्रेवल कर जाइए, तो हम साउथ में चले गए 6 मीटर। अब कहा गया 90 डिग्री क्लॉकवाइज, तो 90 डिग्री क्लॉकवाइज का मतलब राइट टर्न हो जाइए। तो जब फेस साउथ में होता है तो राइट इधर, तो राइट टर्न हो गए और कितना ट्रेवल करना है 5। फिर इसके बाद कहता है अगेन टर्न लेफ्ट, ठीक है, फिर से लेफ्ट टर्न हो जाइए और 6 मीटर, तो हमारा फेस है वेस्ट में, पश्चिम में, तो राइट ऊपर जाएगा, लेफ्ट ऐसे नीचे, और 6 मीटर ट्रेवल करने के बाद मैं यहां पर स्टॉप। तो ये रहा स्टार्टिंग पॉइंट, ये रहा एंड पॉइंट, ये बन गया परफेक्ट डायग्राम। अब अगर इसी क्वेश्चन में पूछ लेता टोटल डिस्टेंस दोस्तों, टोटल डिस्टेंस। तो टोटल डिस्टेंस अगर पूछता तो जितना भी चला वो 6 प्लस 5 प्लस 6 सबको ऐड करके रख देते, 17 मीटर बोल देते। लेकिन जब ध्यान रखिएगा टोटल डिस्टेंस ना बोले, सिर्फ बोले direction and distance from starting point, तो हमें मिनिमम डिस्टेंस ही पता करना होता है। तो मिनिमम डिस्टेंस का मतलब ये पॉइंट और ये पॉइंट ऐसे स्ट्रेट लाइन से ऐड कर दीजिए। अब इस पे ध्यान रखिएगा, मैंने क्या बताया कि जब भी आप स्टार्टिंग एंड पॉइंट को ऐड करेंगे तो आपको ये राइट एंगल का हाइपोटेनस बनाना है। अब परपेंडिकुलर बेस बनाना है तो या तो इस पार बना लीजिए या तो इस पार। कैसे बनाना है तो समझिएगा। यहां से मैंने एक लाइन जाने दिया, ये 6 मीटर की लाइन आ ही रही है, थोड़ा सा पीछे और ले जाइए, जहां कट किया ये 90 डिग्री। अब ये बड़ा सा आपको राइट एंगल ट्रायंगल दिख गया। अब इस बड़े से राइट एंगल ट्रायंगल में बेस, तो देखिए जरा ध्यान से, ये 5 है तो ये कितना होगा, 5। यहां से यहां तक 6 है, यहां से यहां तक का डिस्टेंस और पता कर लीजिए, तो ये 6 है तो ये 6 हो जाएंगे। तो ये पूरा परपेंडिकुलर हो गया 12, बेस हो गया 5। तो इस पर हाइपोटेनस क्या आएगा, तो देखिए दोस्तों Pythagoras h equal to root over 12 का स्क्वायर प्लस 5 का स्क्वायर। फिर इसको सॉल्व करेंगे तो रूट ओवर 144 प्लस 25, फिर इसके बाद ये आ जाएगा 1 6 9, देन आएगा 13 मीटर। तो देखिए इतना कैलकुलेशन आपको करना पड़ेगा और ये कैलकुलेशन से भी बच सकते हैं, इसके लिए ट्रिपलेट्स ध्यान रखना पड़ेगा। स्टार्टिंग पॉइंट, स्टार्टिंग पॉइंट से दिशा भी बतानी है, तो ये साउथ ये वेस्ट, तो कौन से दिशा में लोकेट हो रहा है, साउथ वेस्ट में। तो पूरा आंसर हो जाएगा कि वह व्यक्ति साउथ वेस्ट में 13 मीटर की दूरी पर है। ठीक, स्टार्टिंग पॉइंट से पूछा जा रहा है तो स्टार्टिंग पॉइंट से दूरी भी दिशा भी बतानी है। जैसा मैं बोल रहा था दोस्तों, अगर इनसे इतना आपको नहीं करना है तो कुछ ट्रिपलेट्स होते हैं, राइट एंगल ट्रायंगल के कुछ ट्रिपलेट्स होते हैं, हाइपोटेनस, बेस और परपेंडिकुलर। जैसे base, perpendicular, perpendicular base and hypotenuse. तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, हाइपोटेनस अगर 5 है तो इन दोनों में कोई एक 3 होगा, कोई एक 4 होगा। ठीक है, कोई एक 3 होगा, कोई एक 4 होगा। अगर हाइपोटेनस ध्यान रखिएगा 13 है तो कोई एक 5 होगा, कोई एक 12 होगा, कोई भी हो सकता है, चाहिए चाहिए। इसी तरीके से 25 अगर है तो ध्यान रखिएगा कोई एक 15 होगा, कोई एक 20 होगा। 25 के लिए एक ट्रिपलेट्स, इन्हीं को बोला जाता है दोस्तों ट्रिपलेट्स। कोई एक 7 होगा, कोई एक 24 होगा। इसी तरीके से 17 का भी होता है 8 और 15। तो दोस्तों इन्हीं को कहा जाता है ट्रिपलेट्स, इन्हीं को कहा जाता है ट्रिपलेट्स।
ये ट्रिपलेट्स अगर हमें ध्यान है तो देखिए अभी हमने पांच और बारह आया था क्वेश्चन में, तो पांच और बारह देख के हम सीधे तेरह मीटर बोल सकते थे। और अगर ये ट्रिपलेट्स पता है तो हम काफी जल्दी से आंसर दे सकते थे। ये देखिए पांच और बारह आया तो सीधे तेरह बोल सकते थे। तो कुछ ट्रिपलेट्स हैं, उन ट्रिपलेट्स को भी हमें ध्यान रखना है। और वो ट्रिपलेट्स, ये ट्रिपलेट्स, ऐसे ही कुछ और ट्रिपलेट्स हैं, पूरे जब हो जाएं तो और भी कुछ ट्रिपलेट्स मिलेंगे, ये आपको ऑलरेडी मैथ्स में भी काम आएंगे। तो आइए दोस्तों बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन कुछ इस तरीके से है, a person travel six metre toward west. तो आइए बनाते भी चलते हैं डायग्राम। ये रहा स्टार्टिंग पॉइंट। अब वेस्ट डायरेक्शन, वेस्ट इधर होगा, तो एक पर्सन वेस्ट डायरेक्शन में सिक्स मीटर ट्रेवल करेगा। तो ये देखिए सिक्स मीटर ट्रेवल कर गया। अब जब फेस वेस्ट में होगा तो राइट ऊपर, तो राइट टर्न हो जाएगा और कितना जाएगा, आठ मीटर। फिर से इसका फेस हो गया नॉर्थ में, कहता है लेफ्ट टर्न हो जाइए तो लेफ्ट इधर, और ये हो जाएगा नाइन मीटर। कहता है फिर से राइट टर्न हो जाइए और बारह, तो ये फिर से राइट टर्न हो गया और बारह, और यहां पर स्टॉप। तो देख लीजिए क्वेश्चन के अकॉर्डिंग परफेक्ट डायग्राम बन गया। कोई व्यक्ति है जो वेस्ट पश्चिम दिशा में छह मीटर चल रहा है, तो देखिए पश्चिम में चला गया, फिर राइट टर्न हो गया, तो मैंने कहा था ना हर दिशा के अकॉर्डिंग लेफ्ट राइट, तो राइट उधर ही होगा आठ मीटर, फिर लेफ्ट टर्न तो लेफ्ट इधर नाइन, फिर से राइट टर्न और ट्वेल्व जाके रुक गया। अब स्टार्टिंग पॉइंट से, स्टार्टिंग पॉइंट से डिस्टेंस और डायरेक्शन बताना है। स्टार्टिंग पॉइंट से डिस्टेंस और डायरेक्शन बताना है दोस्तों। तो फिर से वही अप्रोच लगाइए, स्टार्टिंग और एंड पॉइंट को सीधे ऐसे मिला दीजिए, सीधे ऐसे, ठीक। अब राइट एंगल बनाना है तो राइट एंगल चाहे उस पार बनाइए चाहे इस पार। अगर मैं इस पार बनाऊं तो कुछ ना कुछ डिस्टेंस बनाने में मुझे सहूलियत होगी, तो सहूलियत जहां दिखे उधर ही बनाना। ये देखिए ये बारह मीटर की लाइन चली आ रही है, थोड़ा इसको और पीछे ले लेते हैं। ये छह मीटर वाली लाइन चली आ रही है, थोड़ा इसको और पीछे ले लेते हैं। जहां कट किया ये नाइंटी डिग्री, अब पूरा बेस ये छह हो जाएगा तो ये नाइन, तो नौ और छह कितना हो जाएगा पंद्रह। ऐसे ही देखिए ये आठ, तो ये आठ, तो बारह और आठ कितने हो जाएंगे दोस्तों बीस। तो ध्यान दीजिए बीस पंद्रह, बीस पंद्रह का कुछ ट्रिपलेट्स अभी बताया था पच्चीस। तो देखिए ट्रिपलेट्स बड़े काम की चीज है। अब मान लीजिए नहीं अगर है तो जल्दी से स्पीड बनाइए, स्पीड के साथ कैलकुलेट कीजिए। H equal to root over बीस का स्क्वायर प्लस पंद्रह का स्क्वायर।
Root over 400 plus two two five, then इसके बाद ये आया और इसका रूट निकल के आ गया 25 मीटर। तो देखिए इसमें थोड़ा स्पीड बनाइएगा कि या तो ये स्पीड के साथ कैलकुलेट हो जाए, तो 25 मीटर और स्टार्टिंग पॉइंट, स्टार्टिंग पॉइंट ये है, तो ये हो जाएगा नॉर्थ और ये हो जाएगा वेस्ट। तो जरा देखिए नॉर्थ और वेस्ट, तो 25 मीटर नॉर्थ वेस्ट, ये पूरा हमारा आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों ये डायग्राम हमें अच्छे से प्रैक्टिस रखना है कि फ्री हैंड से हम दाएँ बाएँ लेफ्ट राइट टर्न हो जाएँ और डायग्राम बनता चला जाए, तो प्रॉपर आंसर आ जाएगा 25 मीटर नॉर्थ वेस्ट। तो थ्योरी पढ़ते जाना है, थ्योरी पढ़कर एक परफेक्ट डायग्राम बनाना है। अगला नंबर, अगले नंबर भी देखिए क्वेश्चन रीड कर लीजिए। Amit move 5 metre in north, then turn left and travel 7 metre, then again turn left and travel 13 meter, then turn 90 degree clockwise। तो फिर से आया 90 डिग्री क्लॉकवाइज, तो इसको हम पढ़ेंगे then turn right and travel 8 meter and stop। ठीक, कोई अमित है जो नॉर्थ डायरेक्शन में 5 मीटर चलेगा। तो चलिए पढ़ते चलते हैं, डायग्राम भी बनाते चलेंगे, तो आप लोग भी पढ़ते चलिएगा, डायग्राम ध्यान से समझिएगा। तो दोस्तों ध्यान रखिए ये है स्टार्टिंग पॉइंट, ये हो जाएगा स्टार्टिंग पॉइंट। तो पढ़ते चलिएगा, नॉर्थ डायरेक्शन में 5 मीटर, तो ये रहा नॉर्थ डायरेक्शन 5 मीटर। कहता है लेफ्ट टर्न हो जाइए, तो फेस नॉर्थ में है, लेफ्ट टर्न यहाँ, तो लेफ्ट टर्न होकर 7 मीटर चले जाना है, तो ये 7 मीटर। अगेन लेफ्ट टर्न हो जाइए, तो इसका फेस वेस्ट डायरेक्शन में है, तो लेफ्ट हो जाएगा यहाँ और चले जाना है हमें 13 मीटर। साउथ में आ गया, कहता है 90 डिग्री क्लॉकवाइज, तो देखिए 90 डिग्री क्लॉकवाइज या राइट, मेरा फेस यहाँ पर है तो 90 डिग्री क्लॉकवाइज में मैं इधर ही आऊँगा, या फिर मैं सीधे सीधे राइट टर्न हो जाऊँ, तो राइट टर्न हो जाऊँगा और कितना जाना है दोस्तों 8 मीटर, तो ये हो गया 8 मीटर एंड स्टॉप। तो ये बनेगा डायग्राम। तो पॉइंट से पॉइंट मिलाते चलिए, नॉर्थ में गया, फिर लेफ्ट टर्न, फिर लेफ्ट टर्न, फिर 90 डिग्री क्लॉकवाइज, फिर राइट टर्न एंड स्टॉप, ये हो गया। अब दोस्तों इसमें भी स्टार्टिंग पॉइंट से डिस्टेंस एंड डायरेक्शन, तो स्टार्टिंग और एंड पॉइंट को स्ट्रेट लाइन से ऐसे मिला दीजिए, स्ट्रेट लाइन से ऐसे मिला दीजिए। अब परपेंडिकुलर बेस चाहे इस पार चाहे इस पार बनाइए, बट उधर बनाइए जहाँ आपको डायरेक्शन, यहाँ पर देखिए डिस्टेंस, डिस्टेंस मेजर करने में आसानी हो, सहूलियत हो, वहाँ बनाना है। तो क्यों ना हम इस पार बना लें, तो ये हो जाएगा लाइन ऐसे भेज दीजिए, ये आठ मीटर की लाइन है, ये थोड़ा और पीछे लीजिए जहां कट करे 90 डिग्री। तो ये अब आपको राइट एंगल ट्रायंगल दिख गया, इसमें बस बेस और परपेंडिकुलर पता चल जाए। तो जरा देखिए ये सात, तो ये कितना हो जाएगा सात, तो सात सात चौदह और एक पंद्रह, तो ये हो जाएगा भाई एक डिस्टेंस, ठीक है। बेस परपेंडिकुलर सिर्फ इतना हमें पता करना है, ये डिस्टेंस। तो आइए जरा देखिए ये फाइव यहां से लेके यहां तक पूरा थर्टीन है, और ये अगर फाइव है तो ये बचा कितना, ऐसे भी देख लीजिए, ये फाइव है तो ये फाइव होगा, थर्टीन मीटर में अगर ये फाइव है तो बचेगा कितना, आठ, और अगर ये आठ है तो ये भी हो जाएगा आठ, तो ये आठ और ये पंद्रह, आठ पंद्रह पे दोस्तों सत्रह। नहीं पता तो आइए स्पीड के साथ कैलकुलेट कीजिए, आठ का स्क्वायर और ये हो जाएगा पंद्रह का स्क्वायर। स्पीड होनी चाहिए इसको कैलकुलेट करने में। ये हो जाएगा सिक्सटी फोर, ये हो जाएगा टू टू फाइव, फिर ये हो जाएगा नाइन एट टू, और ये रूट होता है दोस्तों सेवनटीन मीटर। पाइथागोरस हमें प्रमेय लगाना पड़ता है डिस्टेंस फाइंड करने के लिए। अब जरा देखिए स्टार्टिंग पॉइंट, तो स्टार्टिंग पॉइंट ये है, ये हो जाएगा साउथ और ये हो जाएगा वेस्ट। तो कौन से दिशा में वो रुका हुआ है, तो दिशा भी हमें बताना है, तो साउथ वेस्ट। तो ये हो जाएगा इस क्वेश्चन का प्रॉपर आंसर, प्रॉपर आंसर। आइए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है यहां पर, a person travel six metre toward west, a person travel six meter toward west, then turn left and travel seven meter, again turn left and travel fourteen meter, then turn right, travel eight meter and last में लास्ट में लेफ्ट टर्न लेगा और ट्वेल्व मीटर जाकर स्टॉप। तो क्वेश्चन को अच्छे से रीड कर लीजिएगा और मैं डायग्राम बनाते जा रहा हूं, लेफ्ट राइट पढ़ते चलिएगा, ठीक है। एक व्यक्ति पश्चिम में छह मीटर चलेगा, तो ये भी अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों। देखिए यहां से ये चलना शुरू कर रहा है, तो ये चला छह मीटर। इसके बाद कहता है लेफ्ट टर्न हो जाओ, सेवन मीटर जाओ, तो ये लेफ्ट टर्न हो गया और सेवन मीटर हो गया। कहता है फिर से लेफ्ट टर्न हो जाओ, फोर्टीन मीटर जाओ, तो फिर से लेफ्ट टर्न और फोर्टीन इतना। कहता है अब राइट टर्न हो जाओ और आठ जाओ, तो ये हो गया राइट टर्न और आठ। कहता है फिर से लेफ्ट टर्न हो जाइए, तो इसका फेस साउथ में है, लेफ्ट इधर ही होगा, तो हाँ ये हो गया ट्वेल्व एंड स्टॉप। तो ये बन गया प्रॉपर डायग्राम।
तो कुछ भी नहीं है दोस्तों, बस आपको एवरी डायरेक्शन के अकॉर्डिंग लेफ्ट राइट क्लियर हो तो ये डायग्राम ऐसे बनते चले जाएंगे। अब जिस बच्चे को लेफ्ट राइट नहीं पता होगा तो वो 14 मीटर इधर भी चला जा सकता है, और इधर गया तो पूरा डायग्राम खराब। तो हर पॉइंट पर लेफ्ट राइट पता हो तो परफेक्ट डायग्राम ये निकल के आ जाएगा। अब इस डायग्राम में स्टार्टिंग और एंड, स्टार्टिंग और एंड, ये डिस्टेंस हमें पता करना है, ये डिस्टेंस। और कई बार बच्चे ये स्टार्टिंग पॉइंट को मैंने हमेशा ऐसे डॉटेड लगाया है जब चला हूं, और जब रुका हूं तो ये डॉटेड लगाया हूं। जो बच्चे डॉटेड नहीं लगाते हैं वो कई बार यहीं पाइथागोरस लगा देते हैं। कोई बच्चा यहां से लगाएगा, यहां पाइथागोरस लगा देगा। तो हमेशा जहां से चलो और जहां पे रुको एक डॉट बना दो ताकि पता रहे ये स्टार्टिंग और ये एंड है। आइए दोस्तों, अब इस लाइन को मैं यहां से सीधे यहां ले आता हूं और ये 12 मीटर वाली लाइन है ही है, थोड़ा सा पीछे बढ़ाइए तो ये हो जाएगा 90 डिग्री, ये हो जाएगा 90 डिग्री। अब देखिए ये बड़ा सा राइट एंगल हमें दिख रहा है, तो ये 7 है तो ये भी कितना हो जाएगा 7, ये 8 है तो ये भी हो जाएगा 8, तो ये हो जाएंगे परपेंडिकुलर पूरा 15। अब आ जाइए, ये 12 है, अब यहां से लेके यहां तक डिस्टेंस ये पता करना, ये किसके इक्विवेलेंट होगा, इसके इक्विवेलेंट, यहां से लेके यहां तक जितना भी होगा उसी के इक्विवेलेंट। अब ये कैसे पता चले, तो ध्यान से देखिए कैसे पता चलेगा, ध्यान से देखिए। ये अगर 6 है तो 14 मीटर की लाइन में यहां से यहां तक 6 हो जाएगा। 14 मीटर का डिस्टेंस है, अगर ये 6 तो रिमेनिंग ये कितना बच जाएगा 8, और अगर ये 8 तो ये 8। तो जरा बताइए 20 और 15, 20 15 की ट्रिपलेट्स क्या थी 25। और अगर नहीं पता तो आइए देखिए स्पीड के साथ लगाइए, h equal to root over 15 का स्क्वायर प्लस 20 का स्क्वायर, और ये हो जाएगा 225 प्लस 400, और ये हो जाएगा 625, और ये देखिए दोस्तों आ गया 25 मीटर। ऐसे तो ये पाइथागोरस स्पीड के साथ आप बनाइए। इसके बाद दिशा, तो आरंभिक बिंदु ये है तो ये हो जाएगा ईस्ट और ये हो जाएगा साउथ। तो ये कौन सी दिशा जा रही है, साउथ ईस्ट। तो साउथ ईस्ट में 25 मीटर की दूरी पर होगा वो पर्सन। तो ये है परफेक्ट आंसर। तो दोस्तों बिल्कुल ऐसे ही क्वेश्चन एग्जाम में बनते हैं। मैंने कहा ना, एक क्वेश्चन ऐसा पूछेगा जिसमें सारी की सारी इंफॉर्मेशन वो बच्चे से जानना चाहता है। पाइथागोरस लगाना भी आ जाए उसको, दिशा बताना आ जाए उसको, एवरीथिंग। ठीक है, चलिए इसके बाद अगला जो क्वेश्चन रहेगा, अगला क्वेश्चन ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, कई बार इस कॉन्सेप्ट पर क्वेश्चन आ चुके हैं, इस कॉन्सेप्ट पर कई बार क्वेश्चन आ चुके हैं दोस्तों। देखिए कहता है question, a person travel 9 metre toward west, then turn south east and travel 9 metre, then turn north east and travel 9 metre and stop. Find distance, find distance and direction from starting point. एक व्यक्ति पश्चिम में 9 मीटर चलता है, फिर साउथ ईस्ट में टर्न होकर 9 मीटर, फिर नॉर्थ ईस्ट में टर्न होकर 9 मीटर चलकर स्टॉप। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस कॉन्सेप्ट पर अगेन एंड अगेन कई बार, ये मैं बता दूं 20 से 25 बार। ठीक है, मैंने इस्तेमाल किया कॉन्सेप्ट चेहरे बदल बदल कर। ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चनों में से है। रीजन कि ध्यान से आप क्वेश्चन को पढ़िए, बच्चे इसमें ट्रायंगल बना देते हैं और क्वेश्चन बनाने वाला भी क्या करता है, ऑप्शन जब लिखता है या तो लिखेगा जीरो और या तो लिख देगा कि स्टार्टिंग और एंड पॉइंट एक ही जगह पर है, स्टार्टिंग और एंड पॉइंट एक ही जगह पर है। तो आइए इसका कॉन्सेप्ट सीखते हैं। सबसे पहले diagram, a person travel 9 metre toward west. तो देखिए यहां से एक व्यक्ति है वेस्ट डायरेक्शन में चलेगा 9 मीटर। अब छोटा सा ऐसा पूरा पश्चिम बना लीजिए, ये ईस्ट, ये वेस्ट, ये नॉर्थ, ये साउथ। तो कहता है साउथ ईस्ट में टर्न हो जाओ, तो साउथ ईस्ट ये हो जाएगा और साउथ ईस्ट में टर्न हो गया 9 मीटर। अब फिर से छोटा सा ऐसे पूरा पश्चिम बना लीजिए, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ। अब कहता है नॉर्थ ईस्ट, नॉर्थ ईस्ट इधर होता है। अब इधर टर्न होकर जैसे ही वो चलेगा तो कई बार बच्चे ट्रायंगल बना देते हैं, इसी पॉइंट को मिला देते हैं। बट दोस्तों ध्यान रखिएगा स्टार्टिंग पॉइंट पर ये नहीं मिलेगा। इसका रीजन, तो रीजन भी मैं आपको बता दूं, स्टार्टिंग में बच्चे मैंने आपको बताया था सब डायरेक्शन। जरा बताइए नॉर्थ से ईस्ट ये पूरा 90 डिग्री होगा, तो ये कितना होगा, ये हो जाएगा 45, ये हो जाएगा 45, और ये कितना हो जाएगा, ये भी हो जाएगा 45। तो 45 45 दोनों मिलकर हो जाएंगे 90 डिग्री। तो मतलब ट्राइंगल तो बनेगा, लेकिन ट्राइंगल में जरा देखिए ये एक एंगल बन रहा है ट्राइंगल में, और ये एंगल 90 डिग्री, और वो ट्राइंगल जिसमें एक एंगल 90 डिग्री बने वो होता है राइट एंगल ट्राइंगल, वो होता है राइट एंगल ट्राइंगल। तो जरा देखिए ध्यान से, इसी डायग्राम को मैं यहां पर बनाऊं अगर थोड़ा सा, ऐसा, ठीक है। 90 डिग्री के सामने होता है हाइपोटेनस, तो ये 90 डिग्री है, 90 डिग्री के सामने हाइपोटेनस कर्ण। अब जरा बताइए, क्या एक राइट एंगल ट्रायंगल में ये 9, ये 9, ये 9, क्या ये पॉसिबल है कि तीनों डिस्टेंस 9 हो जाए? कभी पॉसिबल नहीं है। पॉसिबल ये है कि ये दोनों हो सकते हैं 9, लेकिन ये कभी नहीं होगा, ये 9 से थोड़ा ज्यादा होगा, 9 से थोड़ा ज्यादा ही होगा। तो 9 से अगर थोड़ा ज्यादा है तो हम थोड़ा सा ऐसे कि मान लीजिए कि यहां से ये पॉइंट ले लेते हैं कि 9 से थोड़ा ज्यादा है तो ये डिस्टेंस x ले लेते हैं, तो अब पूरा हाइपोटेनस हो जाएगा 9 से थोड़ा ज्यादा 9 प्लस एक्स, और इसी x की वैल्यू हमें पता करनी है। तो दोस्तों ध्यान रखिएगा, ये लाइन तो जाएगी जरूर ऊपर, लेकिन उस पर मिलेगी नहीं, उसी के सामने ही यहां पर होगा, और यही डिस्टेंस x मीटर हमें पता करना है। इसी को मैंने रोटेट करके ऐसे बना दिया है, कोई फर्क नहीं है दोनों डायग्राम में। तो जरा बताइए, ये एक ट्रायंगल बना, लेकिन ये राइट एंगल बन रहा है और ये हमें डिस्टेंस पता करना है। तो जरा लगाइए इसमें पाइथागोरस, तो पाइथागोरस लिखेंगे हाइपोटेनस का स्क्वायर, तो हाइपोटेनस का स्क्वायर 9 प्लस एक्स का होल स्क्वायर इक्वल टू 9 का स्क्वायर प्लस 9 का स्क्वायर, और ये हो जाएगा 81 प्लस 81, और ये कितना हो जाएगा 162। अब दोनों तरफ स्क्वायर रूट ले लीजिए, दोनों तरफ ले लीजिए स्क्वायर रूट, ये ऐसे और ये ऐसे। तो स्क्वायर रूट जब हम लेंगे तो ये तो पूरा बाहर आ गया 9 प्लस एक्स, और ये इसको हम लिख सकते हैं दोस्तों 81 इंटू टू, तो 81 से आ जाएगा 9 बाहर और ये बचेगा रूट में 2। 9 को उस तरफ भेज दीजिए तो 9 रूट टू माइनस में 9, और 9 कॉमन ले लीजिए तो ये आ गया रूट टू माइनस में 1, और यही है x की वैल्यू। तो देखिए दोस्तों, ये तीन लाइन का क्वेश्चन, लेकिन आंसर ऐसा। तो जो बच्चा अगर ऐसे क्वेश्चन सॉल्व करके नहीं गया है तो डेफिनेट वो ऐसे ऑप्शन सोच ही नहीं पाएगा कि ये भी आंसर हो सकता है, और वो उसी ऑप्शन पर टिक लगाएगा कि ट्रायंगल बन रहे हैं, स्टार्टिंग एंड पॉइंट 0 है, एक ही जगह पर है। बट दोस्तों रियल आंसर है nine root two minus one. तो अब मैं आपको इस क्वेश्चन की पहचान बताता हूं कि कभी भी ऐसा क्वेश्चन दिखाई दे तो क्या पहचान है। दोस्तों ध्यान रखिएगा, तीन डिस्टेंस होंगे और तीनों सेम होंगे, तीनों सेम होंगे। ये देखिए 9 मीटर, 9 मीटर एंड 9 मीटर, तीनों सेम होंगे तो समझ जाइएगा, तीन लाइन का क्वेश्चन होगा, तीनों सेम होंगे तो समझ जाइएगा यही कॉन्सेप्ट पर क्वेश्चन बनेगा। ठीक है, जैसे ये क्वेश्चन में वेस्ट में भेजा, पहला लाइन आपको ईस्ट में भेज सकता है, और एक बार ऐसे सब डायरेक्शन साउथ वेस्ट में मोड़ दे, फिर नॉर्थ वेस्ट में मोड़ दे, तो ट्रायंगल बन जाएंगे। और मैं आपको बता दूं कि डेटा के आधार पर आप जल्दी से आंसर भी टिक कर सकते हैं। रिजल्ट जरा देखिए, तीनों डेटा अगर नौ था तो आंसर क्या आया, nine root two minus one. तीनों डेटा अगर पांच हो जाए तो answer five root two minus one. तीनों डेटा अगर छह हो जाए तो छह रूट टू माइनस वन। तीनों डेटा अगर एन है तो n root two minus one. तो अगर आपने ऐसे कॉन्सेप्ट पर क्वेश्चन बनाए हैं तो बिल्कुल एग्जाम में क्वेश्चन दिखा कि तीन डेटा पांच है तो बिल्कुल ऑप्शन में देखिएगा five root two minus one वाला होगा, उसी पर आप टिक लगा दीजिए। तो ये आ गया डिस्टेंस, और कहता है स्टार्टिंग पॉइंट से दिशा भी देखिए, तो स्टार्टिंग पॉइंट से कौन सी दिशा में है, ये ईस्ट डायरेक्शन में दिख रहा है, ईस्ट डायरेक्शन में। तो ईस्ट डायरेक्शन में इतने दूरी पर है ये पर्सन, ये है पूरा आंसर। इसके बाद बढ़िए दोस्तों अगला जो क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन भी सेम उसी कॉन्सेप्ट पर है, बट थोड़ा सा रेशियो का कॉन्सेप्ट है यहां पर। आइए पहले रीड कर लेते हैं। कोई ए है, वो बी के वेस्ट में, बी के वेस्ट में 60 मीटर के डिस्टेंस पर है। फिर इसके बाद कोई सी है जो ए के साउथ ईस्ट में और बी के साउथ वेस्ट में लोकेट हो रहा है, बट डिस्टेंस नहीं बताया। अगले लाइन में डिस्टेंस बताया जा रहा है, distance between A to C and B to C is three ratio four. अब कहता है ए से सी और बी से सी तक एग्जैक्ट डिस्टेंस बताइए क्या होगा। तो दोस्तों मैं डायग्राम बना रहा हूं, ध्यान से समझिएगा। ए जो है बी के वेस्ट में दिखना चाहिए, तो अगर हम बी को कंसीडर कर लें यहां पर, ये हो गया बी, तो बी के वेस्ट में ये हो गया 60 मीटर और यहां दिख जाएगा ए, इन दोनों के बीच में 60 मीटर। अब देखिए ए के अकॉर्डिंग ये साउथ और ये हो जाएगा ईस्ट, बी के अकॉर्डिंग ये हो जाएगा साउथ और ये हो जाएगा वेस्ट। तो पॉइंट सी ए के साउथ ईस्ट में और बी के साउथ वेस्ट में ऐसे ये लोकेट हो रहा है पॉइंट सी। अब इनके बीच जो डिस्टेंस है वो रेशियो में देके रखा है थ्री रेशियो फोर, ठीक है, यहां लिख लेता हूं मैं थोड़ी देर के लिए, थ्री रेशियो फोर रेशियो में देके रखा है तीन अनुपाते चार, तो रेशियो में दिया है और एग्जैक्ट डिस्टेंस पूछ रहा है। तो जब हम रेशियो से चीजों को बाहर निकालते हैं तो लिखते हैं थ्री एक्स और फोर एक्स। तो यहां पर मैं लिख लेता हूं डिस्टेंस थ्री एक्स एंड ये फोर एक्स। तब हमसे कहता है ए से सी के बीच एग्जैक्ट डिस्टेंस बताइए, बी से सी के बीच एग्जैक्ट डिस्टेंस बताइए। तो दोस्तों डायग्राम आपके सामने बन चुका है। अब इस डायग्राम को कैसे हम डिस्टेंस निकालें, तो थोड़ी देर के लिए बिल्कुल इतना हम सीख चुके हैं, तो वीडियो को पॉज कर दीजिए बिल्कुल और जरा ट्राई करेंगे आपकी कैसे बनेगा, फिर उसके बाद मैं एक्सप्लेन कर ही रहा हूं, तो ऐसे भी करके आप वीडियो देखिएगा। चलिए देखिए, मैंने कहा फिर से वही कॉन्सेप्ट लगेगा, सी के अकॉर्डिंग दिशाएं यही चलेंगी भाई, ईस्ट, ये वेस्ट, ये नॉर्थ, ये साउथ। तो ये 45, ये 45 और दोनों मिल जाएं तो ये 90 डिग्री, 90 डिग्री के सामने हाइपोटेनस, ठीक है, कर्ण। तो यहां हम पाइथागोरस लगाएंगे। तो पाइथागोरस में जरा बताइए कि अगर ये 3x हो जाए, ये 4x हो जाए, तो x के फॉर्मेट में ये कितना होगा? ये ट्रिपलेट्स 3 4 पे 5। और अगर आपको सॉल्व ही करना है तो ऐसे सॉल्व करके देख लीजिए, 3x का स्क्वायर, ठीक है भाई, बेसिक से हर एक चीज भाई, बहुत से बच्चे ऐसे हैं जो फर्स्ट टाइम पढ़ रहे हैं तो बिल्कुल सारी चीजें क्लियर होंगी। तो ये हो जाएगा 9x का स्क्वायर प्लस 16x का स्क्वायर और ये हो जाएगा 25x का स्क्वायर, सारा का सारा डेटा आएगा 5x। तो जरा बताइए ये 3x, ये 4x, तो ये वाला डेटा हो जाएगा 5x, मींस 3x 4x, तो ये हम बोलेंगे 5x। 5x किसके इक्विवेलेंट है? 60 के। तो यहां से x की वैल्यू आ जाएगी दोस्तों, 5x इक्विवेलेंट है 60 के, तो x इक्वल टू सिक्सटी अपॉन फाइव, तो ये हो जाएगा 12, और 12 की वैल्यू यहां रख दीजिए, तो 3 इंटू ट्वेल्व, तो ये हो जाएगा 36, यहां रख दीजिए 4 इंटू ट्वेल्व, तो ये हो जाएगा 48। तो इस तरीके से चाहे ए से सी के बीच की दूरी पूछे, चाहे बी से सी के बीच की दूरी पूछे, आंसर रेडी है। कॉन्सेप्ट तो रहा सवाल कॉन्सेप्ट क्या था, तो जो मैंने अभी आपको बताया कॉन्सेप्ट बैक टू बैक, ठीक है। तो एक से दो बार इसको आप अच्छे से देखिएगा। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, फिर से देखिए ध्यान से, ये भी ट्रिपलेट पर बेस्ड है दोस्तों, अच्छा क्वेश्चन है, ये भी क्वेश्चन ध्यान रखिएगा, रेलवे के एग्जामों में पूछे गए क्वेश्चनों में से है ये। एक व्यक्ति अपने घर से नॉर्थ की तरफ जाएगा, 400 मीटर बैंक पहुंचेगा, बैंक में अपना काम किया, फिर उसी दिशा में सेम डायरेक्शन में नॉर्थ डायरेक्शन में ही 50 मीटर ट्रेवल करेगा, फिर राइट टर्न लेगा, 180 मीटर चलेगा, फिर वह है साउथ ईस्ट, साउथ ईस्ट में टर्न करेगा, 130 मीटर चलेगा और अपने ऑफिस। फिर कहता है जो बैंक के ईस्ट डायरेक्शन में है। देन बताइए व्यक्ति के घर ऑफिस के बीच की दूरी क्या है। तो हिंदी इंग्लिश में बिल्कुल आप रीड कर लीजिएगा। इसके बाद वीडियो को पॉज करके डायग्राम बनाने की कोशिश कीजिएगा। तो इस तरीके से आप देखेंगे तो आपकी प्रैक्टिस होती रहेगी। चलिए देखिए, एक व्यक्ति, अ पर्सन, तो चलिए देखते हैं। ये है मान लीजिए व्यक्ति का घर, यहां से ये चला इस तरीके से 400 मीटर, तो यहां पर मिल गया उसे बैंक, फिर बैंक से उसी दिशा में वो 50 मीटर और चला, यही लैंग्वेज था, 50 मीटर और चला, same direction, then turn right and travel 180 metre. तो यहाँ से राइट टर्न हो जाएगा और 180 मीटर चलेगा, 180 मीटर यहाँ तक चला। 180 मीटर चलने के बाद अब सब डायरेक्शन में वो मुड़ेगा। तो सब डायरेक्शन में मुड़ेगा दोस्तों, तो ध्यान रखिएगा ये ईस्ट हो जाएगा, ये नॉर्थ हो जाएगा, नीचे हो जाएगा साउथ, नीचे हो जाएगा साउथ और ये हो जाएगा वेस्ट। तो आइए जरा देखिए कहाँ मुड़ने को बोलता है, साउथ ईस्ट। तो साउथ ईस्ट में वो मुड़ेगा ऐसे, और साउथ ईस्ट में मुड़कर कितने मीटर जाने को बोल रहा है, 130, 130 मीटर जाएगा और अपने ऑफिस पहुँच जाएगा। ये रहा इसका office. And important line, office, reach his office which is east to the bank. Bank के एकदम ईस्ट में है इसका ऑफिस। तो दोस्तों ये बन गया डायग्राम। ये कोई पर्सन है, अपने घर से 400 मीटर बैंक, बैंक से 50 मीटर सेम डायरेक्शन में ट्रेवल किया, देन टर्न राइट 180 मीटर, फिर इसके बाद साउथ ईस्ट और 130 जाकर स्टॉप, मिल गया ऑफिस। और ऑफिस जो है बैंक के ईस्ट डायरेक्शन में है। देन कहता है find distance and direction from his house and office. चलिए तो ये डिस्टेंस हमें पता करना है। तो दोस्तों सीधा सीधा इसमें ये देखिए 90 डिग्री है, पाइथागोरस लग जाए तो ये डिस्टेंस पता चल जाए। तो अब जरा देखिए ये 400 है, लेकिन ये पूरा डिस्टेंस पता लगाइए तो पूरे डिस्टेंस में आधा तो पता है, यहां से लेके यहां तक भाई 180 तो पता है, ये नहीं पता। तो पहले एक बार पाइथागोरस लगेगा यहां पर, फिर ये डिस्टेंस पता चल जाएगा तो ये हमारा आंसर आ जाएगा। तो आइए जरा देखिए ध्यान से, ये 50 है तो यहां पर 50। तो जरा बताइए अगर ये एक राइट एंगल ट्रायंगल है जिसमें ये 130 है और ये 50 है तो ये कितना होगा। ये ट्रिपलेट्स, ट्रिपलेट्स आपको बिल्कुल ध्यान आ जाएगा। अगर मैं यहां से एक जीरो हटा दूं, यहां से भी ये हो जाए 13 और ये हो जाए 5। तो दोस्तों ये हाइपोटेनस 5 13 कब होता है, जब एक 5 और एक 12। ट्रिपलेट्स, जहां पे अभी अभी मैंने ट्रिपलेट्स बताया था, जरा उस पेज पर जाइएगा, वहां पर जाके देखिएगा, पीछे थोड़ा सा कीजिएगा कि 13 कब आता है, 17 कब आता है, 25 कब आता है। तो अगर वो हमें पता है तो बड़ी जल्दी से आंसर आएगा। तो ध्यान रखिए ये 13 है, ये 5 है, तो ये 12, एक एक जीरो लगा दीजिए तो ये हो जाएगा 120। तो दोस्तों यहां से लेके यहां तक का डिस्टेंस हो गया 120। अब देखिए फिर से ये एक राइट एंगल ट्रायंगल बन गया और इस राइट एंगल ट्रायंगल में जरा देखिए एक डेटा हो जाएगा 300, तो ये हो जाएगा 300 और ये हो जाएगा 400।
तो ये कितने हंड्रेड होगा? तो दोस्तों अभी मैंने 300 400 नहीं लिखा, तीन और चार लिखा, क्योंकि आपको ट्रिपलेट्स याद आ जाए। तो जरा बताइए तीन चार पे ट्रिपलेट्स में हाइपोटेनस क्या होता है? पांच। तो अगर मैं यहाँ पे दो जीरो लगाऊं, यहाँ भी दो जीरो, तो इस पे भी दो जीरो लगा दीजिए, तो ये डिस्टेंस आपको मिल जाएगा 500 मीटर। तो कुछ नहीं है दोस्तों, दो बार पाइथागोरस लगा है, और दो बार पाइथागोरस का मतलब दो बार ट्रिपलेट्स लगा दीजिए, दो बार ट्रिपलेट्स लगा दीजिए आप आंसर कि यहाँ पे देखिए तेरह कब आएगा, तीन चार पर क्या बनेगा। तो ट्रिपलेट्स ध्यान रखिएगा, डायरेक्शन डिस्टेंस में पाइथागोरस लग रहे हैं तो 90% चांस है ट्रिपलेट्स, और अगर ट्रिपलेट्स नहीं लग रहे हैं तो रूट में कुछ वैल्यू बचेगी। ठीक है, तो ये भी एक अच्छा क्वेश्चन था। अगला।